फटाक 30 सेकंड में पूरी खबर डाउनलोड करें Tak App.
बिहार में सरकारी अधिकारियों के भ्रष्टाचार के किस्से आपने कई सुने होंगे, जिन्होंने सरकारी खजाना लूटकर अपने घरों को भरा। पिछले छह महीनों में ही दर्जनों भर ऐसी छापेमारियां हुई हैं निगरानी विभाग की तरफ से, स्पेशल विजिलेंस यूनिट की तरफ से इन अधिकारियों के घर पर, जहां करोड़ों रुपए की संपत्ति बरामद की गई है। लेकिन हम एक ऐसे भ्रष्ट अधिकारी के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जो कि केवल भ्रष्टाचारी ही नहीं बल्कि हत्या हत्यारा भी है। नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है। कुछ महीने पहले हमने आपको कार्यपालक पदाधिकारी अनुभूति श्रीवास्तव के बारे में इसी कार्यक्रम में जानकारी दी थी कि वो कितने बड़े भ्रष्टाचारी हैं और साथ में जो उन पर कई साजिश रचने के आरोप थे उसके बारे में भी हम लोगों ने खुलासा किया था। अब वो खुलासा सच्चाई में बदल चुका है। अनुभूति श्रीवास्तव जब भभुआ में कार्यपालक अभियं कार्यपालक अधिकारी के तौर पर पदस्थापित थे, उस समय उन पर भ्रष्टाचार के कई आरोप लगे और इस भ्रष्टाचार के आरोप लगाने वाले लगाते रह गए, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। यहां तक कि तत्कालीन भभुआ के जिला अधिकारी ने भी जांच की थी और उनकी जांच रिपोर्ट पर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई तब तक जब तक कि मामला मुख्यमंत्री के Janta Darbar में नहीं गया। Janta Darbar में जाने के बाद अनुभूति श्रीवास्तव को निलंबित कर दिया गया। उसके बाद स्पेशल विजिलेंस यूनिट ने उनके कई ठिकानों पर छापेमारी की, करोड़ों की संपत्ति बरामद की। पटना समेत कई शहरों में उनके फ्लैट के बारे में पता चला, जो इन्वेस्टमेंट के बारे में पता चला करोड़ों रुपए के। साथ ही कई महंगी गाड़ियां, लैंड रोवर, मर्सिडीज जैसी गाड़ियां जो दूसरे के नाम पे खरीदी गई थी, उसका भी पता चला। तो ये भ्रष्ट अधिकारी तो थे ही, और ऐसी कहानी आपने बहुत सी सुनी भी होगी। दूसरे अधिकारियों की तरह ये भी भ्रष्टाचारी, इन्होंने भी काफी पैसे सरकारी खजानों से लूटे। लेकिन अनुभूति श्रीवास्तव केवल भ्रष्टाचार भ्रष्टाचारी ही नहीं था, बल्कि वो भ्रष्टाचार के इस हद तक पहुंच गया था कि किसी की हत्या भी कर सकता था। और इसका खुलासा अब जाकर हुआ है जब एफएसएल रिपोर्ट यानी कि फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी की एक रिपोर्ट सामने आई है, जिससे ये साफ हो गया है कि अनुभूति श्रीवास्तव का तत्कालीन कार्यपालक पदाधिकारी और जूनियर इंजीनियर कनीय अभियंता राहुल कुमार ने मिलकर राजेश उर्फ वेद प्रकाश की हत्या का प्रयास किया था। राजेश उर्फ वेद प्रकाश के बारे में बता दें कि वो नगर विकास में काम करने वाला एक ठेकेदार है, उसकी एक निर्माण कंपनी है, एमएम निर्माण कंपनी। उस कंपनी में अनुभूति श्रीवास्तव की पत्नी 50 फीसदी की हिस्सेदार भी थी। कंपनी अच्छा मुनाफा कमा रही थी क्योंकि खुद खुद उसके कोतवाल यानी कि कार्यपालक पदाधिकारी अनुभूति श्रीवास्तव थे, जिन जिनकी पत्नी उस कंपनी की 50 फीसदी की हिस्सेदार थी। तो जाहिर है कमाई तो अच्छी होगी ही। अब अनुभूति श्रीवास्तव का इससे भी पेट नहीं भरा और उन्होंने ये तय किया कि इस ठेकेदार को यानी कि राजेश उर्फ वेद प्रकाश को रास्ते से ही हटा दिया जाए ताकि 50 फीसदी से बढ़कर उनका मुनाफा 100 फीसदी हो जाए, कंपनी में हिस्सेदारी 100 फीसदी की हो जाए। एक जून 2020 को ठेकेदार उनके आवास पर, भभुआ स्थित आवास पर जाता है और स्वागत में उसे नींबू पानी पीने के लिए दिया जाता है। नींबू पानी पीने के बाद राजेश की तबीयत खराब हो जाती है, उसे हॉस्पिटल में भर्ती कराना पड़ता है। उसे शक होता है कि कहीं ना कहीं नींबू पानी में कोई गड़बड़ी थी या कुछ दिया गया है, तो उसने पुलिस में एफआईआर कराने की कोशिश की, लेकिन कार्यपालक पदाधिकारी के की वजह से, उनकी जो शक्ति थी उनकी वजह से एफआईआर दर्ज नहीं हो पाया। बाद में मामला न्यायालय में दर्ज किया गया। न्यायालय के आदेश पर एफएसएल में राजेश कुमार के पेशाब की जांच की गई, मूत्र की जांच की गई और उसमें जब रिपोर्ट आई तो पाया गया कि उसमें जहर के अंश थे। उसके बाद से भभुआ में एफआईआर दर्ज कर लिया गया है और अब अनुभूति श्रीवास्तव और जूनियर इंजीनियर राहुल कुमार की गिरफ्तारी का प्रयास पुलिस कर रही है। उनके कई ठिकानों पर फिर से छापेमारी हुई।
इस हत्या के प्रयास के मामले में। इससे पहले स्पेशल विजिलेंस, विजिलेंस यूनिट उनके एक उनके कई ठिकानों पर 1 सितंबर 2021 को छापेमारी कर चुकी थी, जिसमें मैंने बताया कि अकूत संपत्ति का पता चला। लेकिन ये मामला काफी, हम कह सकते हैं, चौंकाने वाला भी है और ये एक भयानक साजिश की तरफ भी इशारा करता है, क्योंकि ये पहला मामला नहीं है कि अनुभूति श्रीवास्तव ने किसी को रास्ते से हटाने की कोशिश की है। अनुभूति श्रीवास्तव जब से सरकारी नौकरी में आए हैं तब से उन पर इस तरह के कई आरोप लगे हैं। वो बक्सर में भी तैनात थे, आरा के जगदीशपुर में भी तैनात थे, बक्सर के डुमरांव में उनकी तैनाती थी, आरा के भोजपुर में, भोजपुर के जगदीशपुर में उनकी तैनाती थी, फिर भभुआ में उनकी तैनाती हुई। लेकिन जगदीशपुर में एक मामला आया था जब एक आरटीआई कार्यकर्ता की हत्या हुई थी, तो उसमें भी अनुभूति श्रीवास्तव का नाम उस एफआईआर में डाला गया था, लेकिन अपने जोर जबरदस्ती की वजह से अनुभूति श्रीवास्तव ने वो एफआईआर फरवा दिया और फिर बाद में जो दूसरा एफआईआर दर्ज हुआ उसमें तत्कालीन जगदीशपुर के तत्कालीन नगर परिषद के अध्यक्ष को सजा भी हुई। यही नहीं, एक और मामला भभुआ में भी आया जब भरत सिंह नाम का एक आरटीआई कार्यकर्ता कनीय अभियंता जूनियर इंजीनियर राहुल कुमार की नियुक्ति पर सवाल उठाते हुए सूचना के अधिकार के तहत जानकारी मांगी थी। कई बार भरत सिंह को समझाने का प्रयास किया गया अनुभूति श्रीवास्तव के द्वारा, राहुल कुमार के द्वारा, पैसे के लेन देन की भी बात हुई, लेकिन जब बात नहीं बनी तो एक दिन अचानक भरत सिंह अपने घर में मृत पाए गए। घर वालों को आशंका थी कि जरूर कोई ना कोई इसमें साजिश है, कोई गड़बड़ी है, तभी उनकी मौत हुई है, लेकिन सबूत कोई नहीं था। लेकिन अब जबकि राजेश कुमार उर्फ वेद प्रकाश के मामले में सबूत सामने आ गया है, तो भरत सिंह का परिवार भी अब सुगबुगाहट दिखा रहा है एफआईआर दर्ज करने का। तो ये हालात हैं कि पैसे कमाने की ललक में जान लेने तक पर उतारू हैं बिहार के अधिकारी। इससे तो यही साबित होता है। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।